नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है इंडियन डिस्कवरी 92 में और आप ये देख सकते हैं कि भाई मैं आ चुका हूँ मुकसर मंडी के अंदर और आप जैसे कि सभी लोगों को पता ही है कि भाई बहुत पंजाब के लोगों ने कोशिश करी सरकारों से मिले मंत हो गई है पर कोई बात नहीं तैयार यह भई पूरी करली भी जाएगी कुछ ही टाइम के अंदर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बाकी यह जो मंडी है वह 10 11 12 13 14 15 16 16 तक की परमीशन है पर यह मंडी बैसे भी 14 15 तारिक तक यानि कि मैन अच्छी चलती है यानि कि 15 16 तारिक भी आप आओगे तो यह मंडी आपको चलती हुई दिखेगी और 12 13 14 में यह मंडी बहुत ज्यादा भड़ती है ना तो जो भी भाई लोग है जो आना चाहते हैं वो सारे भाई लोग मंडी में आ सकते हैं जो भी लोग दूर से आ रहे हैं वो भी आ सकते हैं मुकसर भी पंज जरूर कर लेना क्योंकि यहां पर होटल वगेरा थोड़ी सी कम है उस बज़े से थोड़ी सी दिक्कत जरूर आती है बाकि आप देख सकते हैं कि मेले की तैयारिया अपने चरम पर है और आज रात को या कल तक और तैयारिया भी धीरे-धीरे पूरी कर ली जाएगी यह देख स बाउशी बाईवा जैसे बाई लोग पूछते हैं कि हमारेको नुक्रे गोडा गोडी चंबे गोडा गोडी लेने हैं तो अगर आना चाहिए तो थोड़ा सा सेब्टी से और साबदानी से आए और जो बाई लोग मनदी मैं अपने साब्दानी हाथ में देखो होता कैक अप यह बीडियो बनाया था ऐसी एक दो गटना देखने के लिए पाई गई थी यह देख सकते हो आप यह टेंट लग रहे बाकि यह है कि आज जो यह बीडियो बना रहा हूं मैं दस तारीक की डेट में बना रहा हूं बाकि यह की 11-12 तारीक तक यह मंडी पूरी फुल हो जाएग बाकि यह है कि होटले बगए थोड़ा सा बुक करा ले ना अपनी क्योंकि एंड टाइम पर थोड़ा सा यहां दिक्कत आती है और बाकि थेंड है थोड़ी अब भाई आज के अभी जो टैम पे यह वीडियो सूट कर रहा हूं अभी तो थेंड हलकी है ना पर यह कि आप पुक्ता होके आना पूरे भाई है ना कि किसी के यहां पर थेंड कम हो और एक दम वो थेंड में आए तो दिक्कत वाली बात है त सर्दी के कपड़े पूरे लेके आना ठीक है दोस्तों बाकि हम आपको यह अपडेट इसलिए वीडियो बनाया था कि आपको एक छोटा सा अपडेट देते हैं कि मंडी आज से चालू हो जाएगी और 15-16 तारिक तक रहने वाली बाकि हम आपको और भी वीडियो में इस तरी